Morning and welcome to our YouTube channel. Friends, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ 16th of फरवरी 2022 के important current affairs. तो फ्रेंड्स, current affairs का अपना सेशन स्टार्ट करने के पहले हमने जो लास्ट डे का current affairs पढ़ा था पहले उसका रिवीजन करेंगे, देन हम स्टार्ट करेंगे अपने current affairs को। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, भारतीय टेबल टेनिस महासंघ यानी टीटीएफआई की नई अध्यक्ष कौन बनी है? ये बनी है दोस्तों आपका गीता मित्तल। अगला है, tennis tournament Bengaluru open ATP challenger 2022 जो है पुरुष युगल का खिताब किसने जीता है? ये जीता है दोस्तों आपका साकेत मायनेनी और रामकुमार रामनाथन जो है उन्होंने tennis tournament Bengaluru open ATP challenger 2022 का पुरुष युगल का खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक उद्यमिता मॉनिटर 2021-22 की वैश्विक रिपोर्ट के अनुसार व्यवसाय शुरू करने में आसानी के मामले में भारत किस स्थान पर रहा है? तो ये रहा है दोस्तों आपका चौथे स्थान पर। अगला क्वेश्चन है, विश्व रेडियो दिवस 2022 जो है ये कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये मनाया गया था आपका 13 फरवरी को। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, किस स्पेस एजेंसी ने इनसैट फोर बी उपग्रह को निष्क्रिय कर दिया है? तो ये किया है दोस्तों आपका इसरो भारत के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, एग्रीटेक स्टार्टअप कंपनी कृषि नेटवर्क के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? तो फ्रेंड्स पंकज त्रिपाठी जो है वो इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, भेड़ पालन क्षेत्र में सुधार के लिए जम्मू कश्मीर सरकार ने किस देश के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किया है? तो ये किया है दोस्तों आपका जापान के साथ। अगला है, किस देश ने कोआला को एक लुप्तप्राय प्रजाति के रूप में घोषित किया है? तो ये किया है दोस्तों आपका ऑस्ट्रेलिया ने। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस 2022 जो है, जो उसकी सरोजिनी नायडू की जयंती है, ये कब मनाया गया? तो फ्रेंड 13 फरवरी को ये मनाया गया था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करते हैं आज के अपने current affairs के क्वेश्चन को। फ्रेंड्स ये जो current affairs है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपना ये सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, institute of chartered accounts of India यानी कि आईसीएआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ये बने हैं दोस्तों आपका देवाशीष मिश्रा जो है वो आईसीएआई यानी कि Indian institute of chartered accounts of India के नए अध्यक्ष बने हैं। फ्रेंड देवाशीष मिश्रा जो है वो institute of chartered accounts of India के नए अध्यक्ष बने हैं और ये जो है फ्रेंड्स आपका जम्बू सरिया का स्थान लेंगे। फ्रेंड आईसीएआई जो है इसकी स्थापना हुई थी 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। अध्यक्ष का नाम है देवाशीष मिश्रा और सचिव है इसके जय कुमार बन्ना। फ्रेंड टॉप 5 जो राष्ट्रीय नियुक्ति से रिलेटेड क्वेश्चन है उसका रिवीजन करते हैं। तो फर्स्ट है यहाँ पे, टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स एन चंद्रशेखरन जो है वो टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड के फिर से अध्यक्ष बने हैं। अगला है, मद्रास उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने? तो फ्रेंड मुनीश्वर नाथ भंडारी जो है वो मद्रास उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। अगला है, कर्मचारी चयन आयोग यानी कि ssc के नए अध्यक्ष कौन बने? तो फ्रेंड एस किशोर जो है वो ssc के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला क्वेश्चन है, सॉरी फ्रेंड्स अगला पॉइंट है, वित्तीय सेवा विभाग यानी डीएफएस के नए सचिव कौन बने? तो संजय मल्होत्रा जो है वो डीएफएस के नए सचिव बने हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, कृषि एवं विकास कल्याण विभाग में नए कृषि सचिव कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों आपका मनोज आहूजा जो है वो कृषि एवं किसान कल्याण विभाग में नए कृषि सचिव बनेंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने वर्ष 2022 के पहले पृथ्वी अवलोकन उपग्रह जो है E O S zero four को किस रॉकेट द्वारा लॉन्च किया है? तो ये किया है दोस्तों आपका P S L V C fifty two के द्वारा। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसको समझते हैं। तो P S L V C fifty two जिसका फुल फॉर्म है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी कि E O S zero four जो है यानी कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन है उसने वर्ष 2022 के पहले पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero four और दो छोटे उपग्रहों को P S L V C fifty two rocket द्वारा लॉन्च किया है। और पी एस एल वी की जो चौवनवीं उड़ान है वो है चौवालीस दशमलव चार मीटर लंबा रॉकेट है। इसने ई ओ एस जीरो चार और दो छोटे उपग्रहों के साथ अंतरिक्ष की यात्रा चार स्टेज में पूरी की है। Friends E O S zero four क्या है? तो यह एक रडार इमेजिंग सैटेलाइट है। इसे हर तरह के मौसम में हाई क्वालिटी तस्वीर लेने के लिए डिजाइन किया गया है और इन तस्वीरों का जो इस्तेमाल है खेती, वन विज्ञान, वृक्षारोपण, बाढ़ नियंत्रण, जमीन की नमी और जल विज्ञान जैसे क्षेत्र में होगा। यह जो है दस साल तक काम करता रहेगा। फ्रेंड्स अन्य दो उपग्रहों के नाम है जिनको ई ओ जीरो फोर के साथ लॉन्च किया गया वो है आपका I N S two T D और दूसरा है I N S P I R E यानी कि inspire sat first. Friend ISRO के बारे में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता दूं तो इसरो जो है वो भारत की एक स्पेस एजेंसी का नाम है जिसका मुख्यालय है बेंगलुरु कर्नाटक में। इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को और इसके संस्थापक है फ्रेंड्स आपका विक्रम साराभाई। अध्यक्ष का नाम है एस सोमनाथ और पहले जो अध्यक्ष थे वो थे आपका विक्रम साराभाई। फ्रेंड इसरो के सूर्य अध्ययन मिशन का जो नाम है वो है आपका आदित्य एल वन। भारत के अंतरिक्ष का जो पितामह माना जाता है वो माना जाता है आपका विक्रम साराभाई को। और भारत ने 104 उपग्रह यानी कि अपने सबसे अधिकतम उपग्रह का जो रिकॉर्ड है वो किस रॉकेट से भेजा था, वो भेजा था दोस्तों आपका P S L V C thirty seven से। अगला है इसरो के मंगल मिशन जिसे 5 नवंबर 2013 को लॉन्च किया गया था, इसका नाम है मॉम जिसका फुल फॉर्म है मार्स ऑर्बिटर मिशन।
अगला है, भारत और जापान के चंद्र मिशन का नाम है फ्रेंड्स आपका ल्यूपेक्स। अगला क्वेश्चन है, फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमियर किस देश के फिर से राष्ट्रपति बने हैं? ये बने हैं दोस्तों आपका जर्मनी के। फ्रेंड, जर्मनी जो है यूरोप महाद्वीप में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी है बर्लिन और करेंसी है यूरो। यहाँ के राष्ट्रपति का नाम है फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमियर। और फ्रेंड, जो जर्मनी की सबसे लंबी नदी है उसका नाम है राइन नदी। जर्मनी के संविधान से लिया गया था दोस्तों आपका आपातकाल के दौरान जो राष्ट्रपति के मौलिक अधिकार है उनसे संबंधित शक्तियां, आपातकाल के समय मूल अधिकारों का परिवर्तन। और जर्मनी की संसद का नाम है दोस्तों आपका बुंडेस्टैग। फ्रेंड, इससे रिलेटेड जो टॉप फाइव राष्ट्रपति से रिलेटेड क्वेश्चन है उसका रिवीजन करते हैं। तो फर्स्ट है यहाँ पे पुर्तगाल के राष्ट्रपति का क्या नाम है? तो ये है आपका Marcelo Rebelo de Sousa. Second है होंडुरास की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो ये बनी है दोस्तों आपका शियोमारा कास्ट्रो। और इटली देश के फिर से राष्ट्रपति कौन बने? तो ये बने दोस्तों आपका सर्जियो मत्तारेला। अगला है बारबाडोस की राष्ट्रपति का क्या नाम है? तो फ्रेंड डैम सैंड्रा मेसन जो है वो बारबाडोस की राष्ट्रपति का नाम है। अगला है निकारागुआ के नए राष्ट्रपति बने हैं दोस्तों आपका जोस डैनियल ओर्टेगा। अगला क्वेश्चन है ट्रांसजेंडर समुदाय और भिखारियों के लिए आजीविका और उद्यम समर्थ योजना जो स्माइल है उसको किसने लॉन्च किया है? ये किया है दोस्तों आपका वीरेंद्र कुमार जो कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से है। स्माइल जिसका फुल फॉर्म है support for marginalised individuals for livelihood and enterprises, यानी कि आजीविका और उद्यम के लिए सीमांत व्यक्तियों हेतु समर्थन। फ्रेंड, ये जो है वो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने ट्रांसजेंडर समुदाय और भिखारियों के लिए आजीविका और उद्यम समर्थन योजना जो स्माइल है इसको लॉन्च किया है। और इसको जो लॉन्च करने का उद्देश्य है वो है कि ये जो योजना है राज्य या संघ राज्य क्षेत्र सरकारों और शहरी स्थानीय निकायों के पास उपलब्ध मौजूदा जो आश्रय हैं गृहों के उपयोग के लिए भिक्षावृत्ति में लगे व्यक्तियों के लिए पुनर्वास सुनिश्चित करेगी। अगला है अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस 2022 जो है यानी कि इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे जो है 2022 ये कब मनाया गया था? ये मनाया गया था दोस्तों आपको 14 फरवरी को। फ्रेंड, जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए फरवरी के दूसरे सोमवार को प्रतिवर्ष ये मनाए जाने वाला एक वैश्विक कार्यक्रम है जो कि अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस इंटरनेशनल ब्यूरो फॉर एपिलेप्सी जो है और इंटरनेशनल लीग अगेंस्ट एपिलेप्सी द्वारा बनाई गई एक संयुक्त पहल है। और इस बार की जो थीम रही थी वो रही थी आपका 50 million steps for epilepsy. Friend, top five दिवसों का जो रिवीजन है वो करते तो फर्स्ट है यहाँ पे विश्व कैंसर दिवस 2022 जो है ये मनाया गया था आपका 4 फरवरी को। इसकी थीम रही थी close the care gap. Second है विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2022 जो है ये मनाया गया था आपका 2 फरवरी को और इसकी थीम रही थी लोगों और प्रकृति के लिए आर्द्र भूमि कार्रवाई। तीसरा है विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस जो है वो मनाया गया था आपका 30 जनवरी को और इसकी थीम रही थी achieving health equity to end the neglect of poverty related diseases. अगला है विश्व कुष्ठ दिवस 2022 जो है वो मनाया गया था आपका 30 जनवरी को और इसकी थीम रही थी यूनाइटेड फॉर डिग्निटी। अगला है दोस्तों, डेटा गोपनीयता दिवस जो है 2022 ये मनाया गया था आपका 28 जनवरी को और इसकी थीम रही थी प्राइवेसी मैटर्स। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने कैंसर की रोकथाम के लिए भारत की पहली होप एक्सप्रेस जो है इस मशीन को लॉन्च किया है? तो ये किया है दोस्तों आपका राजेश टोपे जो कि महाराष्ट्र से हैं और ये इससे जो ग्रामीण क्षेत्रों के मरीजों को फायदा होगा। फ्रेंड, पिछले टॉप फाइव भारत में जो पहला से जुड़े प्रश्नों हैं उनका रिवीजन करते हैं। तो फर्स्ट है यहाँ पे, भारत में पहला बुलेट ट्रेन का जो स्टेशन है 2024 ये कहाँ बनेगा? तो ये बनेगा दोस्तों आपका सूरत गुजरात में। अगला है, भारत की पहली M R N A COVID nineteen vaccine को किस संस्थान ने विकसित किया है? तो ये किया है आपका जेनेवा बायोफार्मास्यूटिकल्स जो कि पुणे महाराष्ट्र में है। अगला है, भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र जो है ये स्थापित किया जाएगा दोस्तों आपका खंडवा मध्य प्रदेश में। अगला है यहाँ पे, राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली जो है यानी कि नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम जो है इसके साथ एकीकृत वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश जो है वो बना है जम्मू कश्मीर। अगला है, विकलांग व्यक्तियों के लिए भारत का पहला एआई आधारित जॉब प्लेटफॉर्म जो है स्वराजबिलिटी को लॉन्च किया है दोस्तों आपका भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान हैदराबाद ने। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, तेरह फरवरी 2022 को कृषि उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण अपेडा ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? ये मनाया है दोस्तों आपका छत्तीसवां। फ्रेंड, इसकी स्थापना जो है वो भारत सरकार द्वारा कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण अधिनियम 1985 के अंतर्गत की गई थी और यह जो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय है इसके अधीन कार्य करता है। अपेडा जिसका फुल फॉर्म है agricultural and processed food products export development authority, जिसकी स्थापना हुई थी तेरह फरवरी 1986 को और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसके अध्यक्ष है आपका डॉक्टर एम अंग मुथु। अगला क्वेश्चन है, बिहार के खादी और हस्तशिल्प के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों आपका Manoj Tiwari. Friend, top five जो ब्रांड एम्बेसडर रहे हैं उनका रिवीजन करते हैं। तो फर्स्ट है यहाँ पे plant based meat company good dot के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं आपका नीरज चोपड़ा। अगला है, यूएएसजी भाषाओं पर इंटरनेट पैनल के नए एम्बेसडर बने हैं दोस्तों आपका विजय शेखर शर्मा। अगला है, ऑनलाइन बीमा प्लेटफॉर्म रिन्यू बाई के पहले ब्रांड एम्बेसडर बने हैं दोस्तों आपका राजकुमार राव। और महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए लीजेंड्स लीग क्रिकेट ने किस महिला को अपना क्रिकेटर को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो ये किया दोस्तों आपका झूलन गोस्वामी को। अगला है, online travel company ease my trip dot com के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं आपका विजय राज और वरुण शर्मा। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2022 में मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के कौन से संस्करण का आयोजन किया जाएगा? ये किया जाएगा दोस्तों आपका सत्रह में।
फ्रेंड्स, वित्त वृत्त चित्र, लघु कथा और एनिमेशन फ़िल्मों के लिए वर्ष 2022 में मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव के सत्रहवें संस्करण का जो आयोजन है वो किया जाएगा। ये जो कार्यक्रम है 1990 से महाराष्ट्र सरकार के समर्थन से फ़िल्म प्रभाग सूचना से और प्रसारण मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जाता है। महोत्सव की जो सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री है इसको स्वर्ण शंख और 10 लाख का नगद पुरस्कार दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2022 का आयोजन जो है वो कब से कब तक किया जाएगा? ये किया जाएगा दोस्तों आपका 14 से 18 फरवरी 2022 तक। फ्रेंड्स, आरबीआई जो है वो वित्तीय शिक्षा संदेशों का प्रचार करने के लिए आरबीआई द्वारा वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन 14 से 18 फरवरी 2022 के बीच किया जाएगा और इस आयोजन में बैंकों को ये सलाह दी जाती है कि वे जो सूचना का प्रसार करें और अपने ग्राहकों और आम जनता के बीच जागरूकता को पैदा करें। और वर्ष 2022 की जो थीम रही थी वो रही थी आपका go digital go secure. Bharat में जितने भी बैंक होते हैं उन्हें आरबीआई रेगुलेट करता है। फ्रेंड, आरबीआई जिसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को और आरबीआई बैंक की जो स्थापना है वो हुई थी फ्रेंड्स आपका भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के द्वारा। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई महाराष्ट्र में और इसके गवर्नर है शक्तिकांत दास। फ्रेंड, वर्तमान में जो आरबीआई के चार डिप्टी गवर्नर है उनमें है महेश कुमार जैन, माइकल राजेश्वर राव और टी रविशंकर। और आरबीआई को फ्रेंड बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था। और फ्रेंड, आरबीआई के पहले अंग्रेजी गवर्नर थे आपका सर ओसबोर्न। आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर थे सी डी देशमुख। अगला है, आरबीआई के प्रतीक चिन्ह में से किसे चित्रित किया गया? तो ये किया गया दोस्तों आपका ताड़ का वृक्ष और रॉयल बंगाल टाइगर को। अगला है, आरबीआई के गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है? तो फ्रेंड, प्रधानमंत्री जो है वित्त मंत्री की सलाह पर आरबीआई के गवर्नर की नियुक्ति करता है। अगला है, शुरुआत में आरबीआई का केंद्रीय कार्यालय स्थापित किया गया था कोलकाता में और आरबीआई का जो केंद्रीय कार्यालय है इसको अस्थायी रूप से मुंबई में स्थानांतरित कर दिया गया था उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। फ्रेंड, टेस्ट क्वेश्चन है आज का, एचआईवी के सह खोजकर्ता और नोबेल पुरस्कार विजेता जो है ल्यूक मॉन्टेग्नियर का निधन हो गया, ये किस देश के वैज्ञानिक थे? फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है वो आप अपने कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा और ये वीडियो कैसा लगा वो भी मुझे जरूर बताइएगा। फ्रेंड, प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए और शेयर करिए। Thank you.